हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। 2022 में कृषि विभाग में भर्ती निकल के आ चुकी है, जिसमें योग्यता ग्रेजुएशन पास रखा गया है। जो कैंडिडेट ग्रेजुएट रहते हैं उनके लिए बड़ा ही अच्छा मौका निकल के आ चुका है। इसमें टोटल 400 से ज़्यादा पदों के लिए भर्ती आ गई है। अगर आप लोग भी ग्रेजुएशन पास रहते हैं तो आप लोग भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। कृषि विभाग में बम्पर भर्ती आ गई है, जिसमें आपको एक महीने का वेतन चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये तक मिलेगा। यहाँ पे देखिए, अगर आप लोग भी वैकेंसी के बारे में डिटेल में जानकारी लेना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। इसमें हम आपको बताने वाले हैं कि यह भर्ती किस किस राज्य में है, इसमें आवेदन करने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, इसमें उम्र सीमा कितनी होनी चाहिए। साथ ही हम आपको बताएंगे कि इसकी लास्ट डेट क्या है। ये सभी जानकारी हम आपको देने वाले हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपसे डेली एक क्वेश्चन पूछते हैं, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होता है। अगर आपका आंसर सही हो जाता है, वीडियो पे एक हज़ार लाइक आ जाता है, तो आप लोग को चैनल के माध्यम से दस हज़ार रुपये जीतने का मौका मिलेगा। तो आप लोग भी वीडियो को लाइक करना और कमेंट बॉक्स में आंसर को देना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो क्वेश्चन है, खरीफ फसल की कटाई किस माह में की जाती है? ए ऑप्शन है सितंबर अक्टूबर, बी ऑप्शन है अप्रैल मई, सी ऑप्शन है जनवरी फरवरी, डी ऑप्शन है नवंबर दिसंबर। अगर आपका आंसर सही हो जाता है तो आप लोग को चैनल के माध्यम से इनाम जीतने का मौका मिलेगा। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इसमें आगे क्या notification जारी किया गया है। तो यहाँ पे देखिए, बताया जा रहा है कि कृषि विभाग में भर्ती निकल के आ चुकी है, जिसमें योग्यता ग्रेजुएशन पास रखा गया है। जो कैंडिडेट ग्रेजुएट रहते हैं उनके लिए बड़ा ही अच्छा मौका निकल के आ चुका है। यहाँ पे देखिए चार सौ बासठ पदों के लिए भर्ती आ गई है, जो कि असिस्टेंट पोस्ट के लिए भर्ती आ गई है। इसका ऑनलाइन फॉर्म भरना शुरू हो गया है, तो आप लोग भी फॉर्म को अप्लाई कर दीजिए। यहाँ पे देखिए डेट भी बताया जा रहा है कि आप लोग इसका फॉर्म भरना शुरू हो गया है। आप लोग यहाँ पे देखिए लास्ट डेट बताया गया है कि इक्कीस जून इसका लास्ट डेट है, तो आप लोग भी फॉर्म को अप्लाई कर दीजिए। इक्कीस जून के बाद आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। अगर आप लोग इसका जॉब लोकेशन देखना चाहते हैं तो आप लोग इसका ऑफिशियल notification चेक कर सकते हैं। वहाँ पे डिटेल में जानकारी दी गई है कि किस किस राज्य के लिए भर्ती आई है। अगर आप लोगों को ऑफिशियल notification डाउनलोड करने नहीं आता है तो अभी हम आपको लास्ट में बता देंगे, तो आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। अभी हम आपको यहाँ पे इसका पीडीएफ डाउनलोड करना बता देंगे, तो आप लोग वहाँ से चेक कर सकते हैं। आगे देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि आप लोग अगर ग्रेजुएशन पास रहते हैं तो यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें आपको एक महीने का वेतन पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर के चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये तक वेतन मिलेगा। और यहाँ पे देखिए एज लिमिट बताया जा रहा है कि general, OBC, SC, ST candidate का अलग अलग एज लिमिट रखा गया है। तो यहाँ पे देखिए जनरल कैंडिडेट का बताया गया है कि बीस से तीस साल होनी चाहिए। ओबीसी कैंडिडेट का बताया गया है कि बीस से तैंतीस साल होनी चाहिए। और यहाँ पे देखिए एससी एसटी कैंडिडेट का बताया गया है कि बीस से पैंतीस साल होनी चाहिए। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कैटेगरी वाइज अलग अलग बताया गया है। और यहाँ पे देखिए सिलेक्शन का प्रोसेस बताया जा रहा है कि आप लोगों का रिटन टेस्ट और इंटरव्यू होगा, उसके बाद ही आप लोग की भर्ती की जाएगी। और यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन फॉर्म भरने का फ़ीस बताया जा रहा है कि जनरल ओबीसी कैंडिडेट का बारह सौ रुपये फॉर्म भरने का फ़ीस लगेगा। और यहाँ पे देखिए एससी एसटी कैंडिडेट का और वुमेन का यहाँ पे बताया जा रहा है कि पाँच सौ रुपये फॉर्म भरने का फ़ीस लगेगा।
आगे अगर आप लोग फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं, ऑफिशियल Notification download करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए लिंक दिया गया है। आप लोग इस लिंक को क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे पेज ओपन होके आ जाएगा। आप लोग यहाँ से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और आप लोग इसका ऑफिशियल Notification download कर सकते हैं। आप लोगों को कैसे डाउनलोड करना है तो हम आपको बता देते हैं। आप लोग को सर्च के ऑप्शन पे जाना है और वहाँ पे आप लोगों को टाइप करना है गो वैकेंसी डॉट इन। आप लोग स्पेलिंग चेक कर लीजिएगा, G O V A C A N C Y dot I N. अगर आप लोग ये टाइप करते हैं, सर्च करते हैं तो ये देखिए आप लोग के सामने ये वाला पेज ओपन होके आ जाएगा। ये देखिए गो वैकेंसी डॉट इन की साइट है। यहाँ पे जो भी सरकारी वैकेंसी आती है आप लोग के सामने सबसे पहले यहाँ पे आ जाएगा। आप लोग जो भी वैकेंसी देखना चाहते हैं आप लोग नीचे जाके देख सकते हैं। अगर आप लोग उसकी वैकेंसी के बारे में डिटेल में जानकारी लेना चाहते हैं तो आप लोग उसको ओपन करके देख सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप लोग देखिए नीचे आएंगे तो इसी तरह से आप लोग देखिए जिस तरह से हम आपको दिखा रहे हैं इसी तरह से आपके सामने पेज ओपन होके आ जाएगा। नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ पे लिंक दिया रहेगा। अगर आप लोग फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करिएगा। ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करिएगा। अगर आप लोग इसका Notification download करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करिएगा। यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप लोग का एक बार में ओपन नहीं होता है ये लिंक तो आप लोग बिल्कुल भी घबराइएगा नहीं, परेशान मत होइएगा। दो तीन बार में आप लोग क्लिक करते हैं तो ये देखिए वेबसाइट ओपन हो जाती है। तो आप लोग यहाँ से ओपन करके आप लोग देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने आपको जो भी जानकारी दी है आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है कि आप लोग गो वैकेंसी डॉट इन की साइट से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने आपको जो भी जानकारी दी है आपको समझ में आ गया और आपको वीडियो से जानकारी मिलती है, वीडियो समझ में आता है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने के बाद अभी भी आपके मन में कोई क्वेश्चन, कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। इसी के साथ आप लोग ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोग नेक्स्ट वीडियो किस वैकेंसी के बारे में जानना चाहते हैं, ताकि जैसे ही आपके राज्य में जो भी वैकेंसी आती है उसकी अपडेट आप लोग को चैनल के माध्यम से दे दिया जाए। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग भी और भी वैकेंसी के बारे में जानना चाहते हैं, अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बगल में दिए गए बेल आइकन को दबाकर Notification ऑन कर लें, ताकि जो भी सरकारी वैकेंसी की अपडेट आती है आप लोग को चैनल के माध्यम से जानकारी दे दी जाए। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।